और यूरूप से इरान इस्राइल जंग में बिटेन भी अपकूद पड़ा है बिटेन के प्रधनमंत्री रिशी सुनक ने कहा है कि इरान के ड्रोनों को बिटेन की रॉयल एरफोर्स ने तबाह कर दिया उदर इस्राइल के पलजवार की रिशत में इरान के अंदर लोगों में बेचैनी देखने को मिल रही है कई इंटरनेशनल रिपोर्स में दावा किया गया है कि लोग अपनी गाडियों में पैट्रोल भरवाने के लिए भाग दौड कर रहे हैं लोग युद्ध की वज़े से खौफ में है टेर सौ से ज्यादा ढूंग पीस क्रूज मिसाइल सौ से स्यादा बैलेस्टिक मिसाइल तीन देशों की जमीन एराण, एराग और यमर गरिब तीन सो ढूंग, क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइलों के साथ एराण, सीरिया, यमन और एराग की धर्ती से इस्यादा पर तीन दर्फा हमला हो गया इरान के सरवोच नेता आयतुला खामनेई के एक इशारे पर इस्रेयल को दहलाने के लिए दुनिया के तीन देशों से सैप्रो मिसाइल ब्रोन इस्रेयल पर तूट पड़े इस्रेयल का आयरन डोम एक्टिव हो गया इस्रेयल का एरोग डोम भी जंग के आस्मान में कहर खाने लगा इस्रेयल जॉर्डन और सीरिया के आस्मान में मिसाइल से मिसाइल टकराने लगे रोम से आयरन डोम के हथियार टकराने लगे इस तरह इरान और इसरेल का युद्ध शुरू हो गया। इरान ने वो जिज़त तोर दी जो उसको बार बार इसरेल पर सीधा हमला करने से रोक रही थी। इरान के सरवुच नेता खामनेई ने जो वादा किया था वो बदले का वादा पूरा कर लिया। जिसका नाम था Operation Truthful Promise। लेकिन अब इस जंग में आगे क्या होने वाला है। क्या ये जंग बढ़ने वाली है। इसरेल अब क्या एक्शन लेने वाला है। आखिर क्यों इरान ज की राश्रपती और अमेरिका के उपर राश्रपती ने इसरेल की सुरक्षा और इरान पर कार्यवाई को लेकर आखिर क्या बयान दिये। आखिर इसरेल की वार कैबिनेट इरान के खिलाफ पलटवार को लेकर क्या फैसला ले चुकी है। इन सारे सवालों का जवाब आपको हम देने बाले हैं लेकिन सबसे पहले हम शुरुवात करेंगे इस्रैल की जमीन पर हुए हमले से जैसे इस्रैल पर इरान में ताबर तोड तीन सो ड्रोन और मिसाइल दागे और इस्रैल का आरन डोम और एरो डोम एक्टिव हो गया वैसे ही पूरे इस्रैल में छेताउनी के सा दाइरन बजोठे इस्रैल के तमाम लोग पर नावरे सुरक्षा के लिए बने हुए बंकरों और बंशेल्टर्स की तरफ दोड़ पड़े इस्रैल की पूरी आर्मी इरान के हुए हमले से बचाव करने में जी जान से जुट गए फिलहाल युद्ध के स्थिति ये है कि इस्रैल मनोवैक्यानिक जंग लड़ने में आगे निकलने की कोशिश कर रहा है इस्रैल की तरफ से ये बयान दिया गया है कि इरान की तरफ से फायर किये गए सभी ड्रोन और मेंसाइल लगभग 99 प्रतिशत तक इस्रैल के एर डिफेंस हवाई सुरक्षा के द्वारा रोक दिये गए है लेकिन अराद के पास बेडोईन शहर में इरान की एक मिसाइल का हमला कामियाब हुआ है जहाँ पर 7 साल की एक लड़की खायल होई है इस्रैल के एक मिलिटरी बेस के हवाई पट्टी को नुकसान पहुचाने का दावा शुरुवात में किया गया था क्योंकि यहाँ पर एक टूज मिसाइल के सफल हमले की बात कही गई लेकिन इस्रैल ने फॉरण इसी एर बेस का एक वीडियो जारी किया है जिसमें इसी हवाई अड़े पर F-35 लड़ा को विमान उतर रहा है इस्रैल ने साफ साफ कहा है कि इरान के हमलों का उसकी हवाई पट्टी पर कोई असर नहीं हुआ दूसरी तरफ इस्लामिक रिवॉलूशनी गार्ड कॉप्स के कमांडर इंचीफ हौसेन सलामी ने भी चेताउनी दी है कि तेहरान अपने हितों, अधिकारियों और नागरिकों पर हुए किसी भी इस्रैली हमले के खिलाफ जवावी का रवाई करेगा उन्होंने कहा कि हमारा हमला जबरदस्त रहा, इस्रैल को उमीद से ज्यादा चोट लगी है हमने हमला करके अपने सारे निशाने सही लगाए है इरान के सशास्त्र बनों के चीफ आफ स्टाफ मेजर जनरल मुहम्मद बागेरी ने इरान के सरकारी टीवी में बयान जारी किया है कि अगर इस्रैल ने इरान के खिलाफ जवाबी कार्रिवाई की तो हमारी प्रतिक्रिया इस सैन्य कार्रिवाई से कहीं अधिक बड़ी होगी ये तस्वीर देखिए जिस वक्त इरान और उसके सायोगियों के दरब से मैसाइल और गोन इस्रैल पर हमला कर रहे थे उस वक्त और उसके बाद कई घंटे तक सीरिया, इरान, इस्रैल, जॉडन के आस्मान पर कहीं एक भी यात्री विमान लोकेट नहीं हुआ यानि पूरा एर स्पेस बंद कर दिया गया था टाइमस अफ इस्रैल के मताबिक इरान और उसके सायोगियों के दरब से 170 ड्रोन फायर किये गए ये सारे ड्रोन इस्रैल ने मार दिये, यानि एक भी ड्रोन इस्रैल की धर्की को हिट नहीं कर पाया इरान ने 30 क्रूज मिसाइलों से फायर किया, इनमें से 25 क्रूज मिसाइल इस्रेल के हवाई सुरक्षा खबच ने धोस्त कर डाले, इरान ने 120 बलेस्टिक मिसाइल फायर की, इनमें से ज़ाधा तर लंबी दूरी तक जाकर एर डिफेंस करने वाले इस्रेल की मिसाइल, एर डो पूम सिस्टम ने नश्ट कर दी। पूम सिस्टम ने नश्ट कर दी। इरान अब इस मामले से पीछे हटे। जबकि पश्य में इशिया के इस्लामिक देशों से बात करके भी एंटिनी ब्लिंकन इरान को अलग धलत करने की कोशिश में जुटे हुए। इस्रेल पर हमला करने के फौरण बाद इरान के शेरों में जबर्दस्त जश्ट मनाया किया। दूसरी तरफ इरान ने सयुक्त राश्र को एक पत्र भी लिखा। और इस पत्र में ये कहा गया कि यूएन के चार्टर 51 के तहर। उसे इस्रेल के द्वारा किये गए हमले का बदला लेने का अधिकार है। और उसने यूएन के चार्टर का ही पालन किया है। इरान ने कहा कि वो इस युद्ध को आगे नहीं बढ़ाना चाहता है। अमेरिका के राश्रोपदी जो बाइडन की शुरुवाती प्रक्रिया बहुत संतुलित है। अमेरिका ने कहा है कि इसरेल इस मामले को अब ज्यादा तूल ना दे और शांती की प्रक्रिया को आगे बढ़ाए। दूसरी तरफ इरान ने हमला करने के बाद अमेरिका और इसरेल को धमकी दी है। इरान सरकार का साफ साफ कहना है कि अगर इसरेल ने इस हमले के बाद पलटवार किया तो इरान वेस्ट एशिया में मौजूद अमेरिका के छेकानों पर बड़ा भीशन हमला कर सकता है इरान ने अमेरिका मुधमकी देते हुए कहा कि अगर अमेरिका ने इस रेल का समर्थन किया तो इसका जवाब दिया जाएगा यानि हर हाल में आप इस रेल के बाद पलटवार अमेरिका पर होगा इस वक्त सीरिया के अंदर अमेरिका के 800 सैनिक है इराक के अंदर अमेरिका के पच्छिस सौ सैनिक है, कोवैर्ट के अंदर अमेरिका के तेरह हजार पांच सौ सैनिक है, जॉर्डन के अंदर अमेरिका के तीन हजार सैनिक है, सौधी अरब के अंदर अमेरिका के 2700 सैनिक है, कतर के अंदर अमेरिका के 10 हजार सैनिक है साफ नजर आता है कि अमेरिका ने इरान को पूरी तरह से घिर रखा है इसरेल की सेना इसरेल डिफन स्पोर्स के मुक्ष प्रबक्ता डेनियल हगारी का ये बयान है कि फ्रांस ने भी इरान के हमले से बचाओ करने में पूरी मदद की है अमेरिका की शुरुवाती प्रदिक्रिया तो यही है कि युद्ध आगे ना बढ़े लेकिन इसरेल इरान के हमले के खिलाब पलटवार करेगा या नहीं ये इसरेल की युद्ध कैबिनेट में तै होगा फिलहाल इस्रेल के पलटवार के खौफ में इरान के लोग बेचयान और परिशान नजर आ रहे हैं इस्रेल ने फॉरण संयुक्त राश्ट सुरक्षा परिशत की बैठक बोलाने की मांग कर ढली और अब वो इरान को दुनिया के अंदर साइड लाइन करने की जवरदस्त पूपनेतिक अभियान में लग गया है और देखिए इस वक्त इस्रेल की पूरी एरफोर्स का फोकस गाजा से हटकर इरान की तरफ हो चुका है और इसलिए उसने अपना सबसे खतरनाख फाइटर जेट 24 घंटे लॉंग रेंज वाले ओपरेशन के लिए तयार कर दिया है पश्यमेश्या के आसपास समंदर इस वक्त उबल रहा है इस्रेल जबाब देगा इसका सब को यकीन है फारस के खाड़ी में कुछ बहुत बुरा होने वाला है उबलते समंदर में डाले गए युद्ध वाले तेजाब का असर दिखने लगा है चार देशों के नाम लिए जा रहे है ये है इरान, इस्रेल, अमेरिका और रूस इरान के समंदर में बहुत बड़ी साज़श अप्रेल के महीने में ही एक बड़ा युद्ध करवा सकती है क्या अप्रेल के महीने में इरान और इस्रेल के बीच बड़ा युद्ध होने वाला है और इसमें अमेरिका भी शामिल होने जा रहा है ये है इस्रेल का F-35 फाइटर जेट युद्ध के लिए बेचान बैठा यही है असली विमाद जिसे इस्रेल ने बड़े मिशन के लिए रेडी कर दिया है ये दुनिया का सबसे सीक्रेट और सबसे घादर फाइटर है जिसका मुकाबला शायद ही दुनिया का कोई और फाइटर आज की तारीक में कर पाएगा इस्रेल ने अपनी F-35 स्टेल्थ जेट वाली फोर्स को इरान पर हमले के लिए पूरी तरह तयार किया हुआ है F-35 अमेरिका का स्टेल्थ फाइटर जेट है जो रेडार की पकड़ में नहीं आथा यही इसकी सबसे बड़े खासियत है F-35 के अधितन प्रवतार करीब 2000 किलोमेटर पती घंटे है न दुश्मन का विमान इसे देख पाता है ना ही उसके रेडार इसे ट्रैक कर पाते है यही वज़े है कि F-35 इरान पर अगर हमला करता है तो इरान के लिए इसे ट्रैक करना मुश्किल हो जाएगा दुश्मन के ठिकानों के करीब पहुँचकर यह बिना ट्रैक हुए हमला कर सकता है इस्रैल के पास 49 F-35 फाइटर जेट है अमेरिका के पास भी ऐसे करीब 500 विमान है अमेरिका अपने बहुत से F-35 विमानों को खाड़ी के इलाके में भी तैनात रखता है इस विमान को रोपने की ताकत इरान के पास नहीं है लेकिन इरान की छोटी लेकिन बहुत ही घार तक ड्रोन वाली मिलिटरी पावर ने कि इस्रैल हो चाहे अमेरिका उसकी ड्रोन शक्ती से बश्चिन एशिया में उसका कोई दुश्मन नहीं बच सकता सबाल है कि युद्ध का दायरा बढ़ने पर क्या अमेरिका के मिलिटरी अड़े इरान का अगला टार्गित होगा पाकिस्तान में एक बार फिर से अग्याद बंदुग धारियों का कोहरां चारों तरफ देखने को मिला पाकिस्तान के अंदर उस अमीर सरफरास का कतल हो गया जिसने भारतिय कैदी सरबजीत सिंग की हत्या खी थी इस चेहरे को आप पहचानते हैं ये वही सरबजीत सिंग है जिनकी जान की सलामती के लिए करोडों हिंदुस्तानी कई सालों तक दूआ करती रहे आखिर 2 मई 2013 को पाकिस्तान के अंदर सरबजीत सिंग को मार दिया गया था लेकिन जिस अमीर सरफरास ने सरबजीत सिंग के हत्या की थी उसी अमीर सरफरास को अब अग्यात बंदूक धारियों ने मौत के घाट उतार दिया है ये शब्द इस स्वक्त पूरी दुनिया में बहुत चर्चा में है ब्रेटन के अकबार दगार्डियन ने पाकिस्तान के अंदर अग्यात बंदूक धारियों की दैशत पर एक स्पेशल रिपोर्ट प्रकाशित की थी जिसमें दावा किया गया था किये अग्यात बंदूक धारी भारत के खोफे अजेंसी रॉक एजेंट है जो पाकिस्तान के अंदर मौझूद भारत के दुश्मनों से खौफनाक बदला ले रहे हैं और अब अचानक पाकिस्तान के अंदर सरपजीद के हत्यारे आमीर सरपराज के मौडर के खबर ने पूरे देश को चौका दिया है सरपजीद सिंग भारत पाकिस्तान सीमा परवसे तरंतारन जिले के भीखी विंद गाउं के रहने वाले किसान थे 30 अगस्त 1990 को वो अंजाने में पाकिस्तानी सीमा में पहुँच गये थे जहां उनको पाकिस्तान की सेना ने गिरफतार कर लिया था तब उनकी उम्र 26 साल थी बिटन के अखबार दगार्डियन के दावे के बाद पाकिस्तान ने भारत पर आरोप लगाये थे अब अग्याद बंदूक धारियों के गोली से मारे गए अमीर सर्फराज पर भी पाकिस्तान के अंदर भी मातम शुरू हो सकता है और यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए जल्द हासर होगे